So hi good morning everyone. तो आज हम कहीं जा रहे थे और आप लोगों को तो पता ही है कि ये हमारी अभी नई नई शादी है, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो हमारे यहाँ शादी के पहले साल में ही जो एक रस्म होती है उसे मोर भसाई की रस्म कहते हैं एंड वो Rath yatra के समय किया जाता है। और मेरे साथ मेरी जेठानी, मेरी सासू माँ एंड मेरी चाची सास भी जा रही थी और फैमिली मेम्बर्स कुछ कुछ थे वो भी जा रहे थे, मेरे जेठ जी भी जा रहे थे। तो मेरी जेठानी और जेठ जी की भी ये रस्म नहीं हो पाई थी उस टाइम, क्योंकि मेरी जो जेठानी थी ना वो उस टाइम प्रेग्नेंट थी, तो इसीलिए वो हमारे साथ ही जाएंगी एंड ये रस्म करेंगी। तो आगे चलते चलते मेरे पति और मेरी जो जेठानी की बेटी है ना वो थक जाती है, तो वो लोग रुक जाते हैं और हम लोग का वेट करने लगते हैं। और आप लोग वो जो पहाड़ देख रहे हो ना, हमें उसके ऊपर जाना है और पानी ढूंढना है। और आप यहाँ का नज़ारा देख सकते हो, यहाँ का नज़ारा इतना खूबसूरत था ना कि क्या ही बताऊँ। उसके बाद फिर हमें ये छुई मुई का पौधा मिल जाता है, तो मैं और मेरी जेठानी की जो बेटी है ना वो मिलके इसके साथ खेलने लगते हैं। एंड इसके साथ खेलने में किसको किसको मज़ा आता है आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और हाँ यार, आप लोग मेरी वीडियोस को लाइक नहीं करते एंड अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ प्लीज़ शेयर कर दो यार। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। मैं ये नहीं बोलती कि हाँ मेरी वीडियोस अच्छी नहीं लगती तो फिर आप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो, अच्छी लगती है तो ही करो, बट आप देखोगे तब तो अच्छी लगेगी ना। तो फिर हम ये खेत से होते होते चले जाते हैं यहाँ पे जहाँ पे पानी है। एंड अभी गर्मी का टाइम था ना, तो पहाड़ में कहीं पे भी पानी नहीं मिल रहा था, सभी जगह की पानी ऐसी सूखी हुई मिल रही थी ना, क्या ही बताए। तो फिर फाइनली हमें एक जगह पानी मिला, तो हम यहाँ पे रुक के अपनी जो पूजा एंड जो रस्में हैं वो कर लेंगे। तो बारी बारी से हम यहाँ पे पूजा करते हैं। पहले तो मेरी जेठानी पूजा करेगी, उसके बाद फिर मेरे जेठ जी, उसके बाद फिर मैं और मेरे हस्बैंड पूजा करेंगे। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए एंड देखिए हम मैं यहाँ पे मछली दिखा रही थी आप लोगों को। तो ये मेरे जेठ जी है जो पूजा कर रहे हैं।
ये भी पूजा कर लेंगे, उसके बाद फिर मैं जाती हूँ और पूजा करती हूँ। और आप लोग ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा एंड मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसे लग, कैसी लगती है। एंड आप लोग मुझे लाइक कर दीजिएगा यार, क्योंकि आप लोग लाइक करते हो ना तो मुझे भी मोटिवेशन मिलती है कि मैं और वीडियोस बनाऊं आप लोगों के लिए। एंड मेरा ससुराल वाला ये वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। और आप लोग ये भी कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग मेरा ससुराल ब्लॉग देखना चाहते हो या नहीं। आ, मेरा ससुराल जो है ना वो गांव में पड़ता है और मैं और मेरे हस्बैंड गांव से थोड़ी ही दूर में हमारा जो लाइब्रेरी है ना, अपना लाइब्रेरी नहीं है, बट हम लोग उसमें चलाते हैं, वो रेंट में है, तो वहीं पे हम स्टडी भी करते हैं एंड उसकी देखभाल भी करते हैं, इसीलिए हमें बाहर रहना पड़ता है। तो मैं अपने ससुराल गई हुई थी ये रस्म करने के लिए। तो मेरी सासू माँ मुझे सारा कुछ समझाती है, सारा कुछ बताती है कि ऐसे ऐसे पूजा करना है, तो फिर मैं उस हिसाब से पूजा करती हूँ। पूजा मतलब इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता है, चावल और जो तेल हल्दी होता है, कुमकुम होता है, वो चढ़ाना होता है, धूप बत्ती दिखाना होता है, बस पूजा ख़त्म। उसके बाद फिर प्रसाद बनेगा, वो प्रसाद सभी में बटेगा, फिर उसे हम खाएंगे, एंजॉय करेंगे। फिर ये जो मोर है वो भसाने के लिए मेरे हस्बैंड और मेरे जेठ जी चले जाते हैं। उसके बाद फिर हम घर के लिए निकल जाएंगे। एंड इतनी गर्मी पड़ रही थी ना, आप पूछो ही मत, क्योंकि उस टाइम की जो गर्मी थी ना, हालत ख़राब कर दे रही थी, वो उमस नहीं पड़ता है उस टाइप की गर्मी थी। तो हम तो बहुत परेशान हो गए थे, पर क्या करें, रस्म थी तो करनी तो ज़रूरी थी ना। और हमारे यहाँ जो गांव पड़ता है ना वो पहाड़ी इलाका पे पड़ता है, तो वहाँ पे जो गर्मी पड़ती है वो बता नहीं सकती मैं। एंड मेरा तो ये पहला एक्सपीरियंस था वहाँ के गर्मी का। मेरा घर पड़ता है रांची में, तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती। एंड मेरे जो हस्बैंड का गांव है ना वो थोड़ा सा पहाड़ी इलाका पड़ता है। जो लोग बुंडू तमाड़ के तरफ के होंगे वो लोग जानते होंगे कि हाँ वो लोग कितने परेशानियों का सामना करते हैं, वहाँ पे पानी की कितनी कमी होती है और कितना ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो मेरे हस्बैंड ये प्रसाद तैयार कर लेंगे। इसमें चूड़ा, गुड़ और पानी मिक्स करके इसको अच्छे से मिला के फिर सभी को भोग लगेगा। मतलब पहले ये जो मोर है ना इसको चढ़ेगा, उसके बाद सभी कोई मिलके एक एक करके इस पे चढ़ाएंगे।
फिर सबको बटेगा। तो आप लोग देखिए यहाँ का व्यू कितना सुंदर है। मैं आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करना चाहती थी, इसीलिए मैं, मैंने ये वीडियो हाँ बनाया। तो हमारी पूजा ख़त्म होने के बाद ना मेरी जो चाची सास है और मेरी जो सासू माँ है वो पूजा करती है। एंड देखिए मेरी जो जेठानी की बेटी है ना, वो पत्ता इकट्ठा कर रही थी ताकि हम उस पत्ते में सभी को प्रसाद दे सके। एंड ये बहुत क्यूट है, इतनी तेज़ है ना, इतनी तेज़, इतनी बातें करती है। तो उसके बाद फिर हम एक दूसरे को सिंदूर पहनाते हैं, क्योंकि सुहागन औरतों के लिए तो सिंदूर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है ना। तो पहले मेरी जेठानी मुझे सिंदूर लगाती है, उसके बाद फिर मैं अपने जेठानी को लगाऊंगी। फिर आ, मैं अपने सासू माँ के पैर एंड अपने चाची के पैर छूती हूँ। पर पता नहीं यार पैर छूने वाला क्लिप ही कहाँ गायब हो गया। नहीं तो फिर आप लोग बोलोगे कि कैसी बहू है, अपनी सास की पैर नहीं छूती। तो नहीं, ऐसा नहीं था। मेरी सासू माँ ने मुझे सिंदूर लगाया ना, उसके बाद फिर मैंने पैर छुआ था। बट पता नहीं मेरे हस्बैंड ने मेरी वीडियो कैसे ही बनाई कि वो वाला क्लिप आया ही नहीं। खैर छोड़ो, बट हाँ मैंने पैर छुआ था, आप लोग बिलीव कर लीजिएगा। तो फिर मेरे जो जेठ जी है ना, तो उनका बेबी भी हो चुका था, तो वो अपने बेबी को, वो जो पहाड़ है ना, इसको मारांग मुरुंग पहाड़, मारांग मुरु पहाड़ बोलते हैं, तो वहाँ पे वो प्रणाम करवाते हैं। एंड फाइनली ये मोर भसाई की रस्म हो रही है। एंड यहाँ पे जो बंगाली लोग वो हुलुलुलु करते हैं ना, उस टाइप का भी रस्म होता है मे बी शायद। तो वो करने के बाद ये लोग इस पहाड़ के अंदर वो मोर डाल देते हैं। फिर हम लोग अपने घर की तरफ निकल जाएंगे। एंड मैं तो ज़ोर ज़ोर से भाग रही थी क्योंकि मुझे बहुत तेज़ वाली धूप लग रही थी। मुझे पर्सनली धूप नहीं पसंद और मैं इतनी गर्मी में पहले नहीं रही। हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती ही नहीं थी, पर ये मेरा पहला ही एक्सपीरियंस था जहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं जल ही जाऊँगी। फिर हम अपने घर की तरफ चले जाते हैं। मेरे हस्बैंड अपने बाइक में जाते हैं और मैं पीछे बैठ के वीडियोस बना रही थी।
तो thank you so much for watching and मुझे आप लोग प्यार करते रहिएगा एंड आप लोगों के लिए ही मैं वीडियो बनाती हूँ। तो मुझे कमेंट कीजिएगा कि आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगा and do like share and subscribe to my channel friends. Please मेरी वीडियोस पे व्यूज़ ला दीजिए, क्योंकि व्यूज़ नहीं आती ना तो फिर मैं डिमोटिवेट हो जाती हूँ, आप लोग समझ सकते।